नमस्कार दोस्तों, मैं अनिल आज आप लोग को बताऊंगा anar ke fayde क्या हैं और एक योग अभ्यास भी आज international yoga day पे आप लोग को सिखाऊंगा और इसके किस किस बीमारी में क्या क्या लाभ हैं वो भी बताएंगे। मेरे घर में पौधे जो लगे हुए हैं वो भी आपको दिखाएंगे। तो आशा करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। जिन्होंने मुझे मेरे चैनल को subscribe नहीं किया वो subscribe करके बेल आइकन प्रेस करके आप मेरे अगले video के भी नोटिफिकेशन प्राप्त कर सकते हैं। तो subscribe ज़रूर करेंगे।
हम लोग आइए आप yoga सिखाते हैं। ऐसे करते हैं, ऐसे, इसको ऐसे, इसको ऐसे, ठीक है, और सीधे इस पर खड़ा हो जाते हैं।
ये हम आपको एक yoga सिखाएंगे लोलासन, जिससे आपके हाथ पैर और बॉडी मजबूत होते हैं। बहुत ही अच्छे योगासन हैं। आप एक yoga ज़रूर सीखें ताकि आपको स्फूर्ति और ताज़ा तरो हमेशा बने रहें। और आप ये पुशअप्स भी कर सकते हैं, जो यंग जनरेशन्स के हैं वो आसानी से कर सकते हैं। ये दोनों आप अभ्यास अगर डेली करते हैं तो फिर आप दिन भर स्वस्थ बने रहेंगे। आज हम आपको अनार के बारे में भी जानकारी देंगे। अनार को कैसे, किस वैरायटी में क्या-क्या बोलते हैं वो भी आपको कंप्लीट जानकारी देने वाले हैं। तो video को लास्ट तक ज़रूर देखेंगे। सबसे पहले अनार को बताएंगे कि किस किस नाम से जाना जाता है और किस किस टाइप्स के अनार पाए जाते हैं। तो सबसे पहले अनार जो होते हैं वो उनके टाइप्स होते हैं, वो हैं गणेश, भगवा मृदुला, ज्योति और रक्तता, ये नाम से भी पुकारा जाता है और इनके ये ये प्रकार हैं। आप एक वो स्लोगन भी सुने होंगे कि एक अनार सौ बीमार, मतलब कि ये है कि अगर आप अनार का सेवन करेंगे तो बीमारी कभी भी आपके पास नहीं आएगी। तो आप देख सकते हैं अनार के पौधे लगे हुए हैं और ये बरसात के मौसम में बहुत ही स्वस्थ हो जाते हैं पौधे और पकना भी शुरू हो जाता है। आप अनार के पौधे में जो जड़ को मजबूत बनाता है वो आप कर सकते हैं। उसमें आप गाय का गोबर, नीम की खली या सरसों की खली आप इसमें दे सकते हैं। वर्मी कंपोस्ट जो कि ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र हम बनाने की विधि आपको टमाटर वाली video में बता चुके हैं, तो आप वो video भी देखेंगे तो आप आसानी से समझ जाएंगे कि कैसे हम लोग वर्मी कंपोस्ट घर पे बना सकते हैं और लिक्विड फर्टिलाइज़र भी बनाने के लिए हम आप बता हम आपको video में बता चुके हैं।
आप दस से बारह दिन के अंतराल पे आप इसमें पानी डाल सकते हैं और अनार को बरसात में पानी नहीं डालेंगे। और इसमें आप एक किलोग्राम सुपर फॉस्फेट भी डाल सकते हैं। तो चलिए आप शुरू करते हैं, आपको बताते हैं। पहला फ़ायदा है, कब्ज में अनार के पत्तों को उबालकर उसका काढ़ा पीने से कब्ज से पीछा छुड़ाया जा सकता है। अजवाइन का चूर्ण फाँक कर फिर अनार का रस पिएं तो कब्ज से मुक्ति मिलेगी। दूसरा फ़ायदा है, एलर्जी के मरीजों को अनार का सेवन चिकित्सा के अनुसार करना चाहिए, अन्यथा आपकी एलर्जी बढ़ सकती है। इसीलिए एलर्जी में आप लोग ध्यान देंगे। तो तीसरा फ़ायदा जो है वो आपको बताएंगे, अनार के छिलके को पीसकर उससे चेहरे पर मसाज करने से डेड स्किन साफ हो जाती है, साथ ही ब्लैक हेड्स की समस्या भी दूर हो जाती है। आप चाहें तो इसे ब्राउन शुगर और हनी के साथ मिलाकर भी लगा सकते हैं। अगर आपको खून की कमी हो तो अनार से हमारे शरीर में खून बढ़ता है और हमारे शरीर की रूप रंग में भी निखार आता है। इसीलिए आप लोग अनार का सेवन सप्ताह में दो से या तीन बार ज़रूर करेंगे। पेट संबंधी परेशानी, इस फल के नियमित सेवन से पाचन से संबंधित परेशानियां दूर होती है, जैसे भोजन का सही नहीं पचना, और इसके अलावा ये हमारे लीवर, किडनी आदि के फंक्शन को भी मेंटेन रखता है। अगर आपको मोटापा है तो अनार के फल के सेवन करने से वजन भी कम होता है। इसीलिए आप लोग मंथ में पाँच से छः दिन अनार का अवश्य सेवन करेंगे, इससे आपको बहुत ही फ़ायदा होगा। लास्ट और अंत है फ़ायदा जो अल्जाइमर की बीमारी को दूर करता है। दूसरों दोस्तों, उम्र बढ़ने के साथ भूलने की बीमारियां बढ़ जाती है। अनार के जूस का सेवन करने से आपकी दिमाग की याददाश्त मजबूत होती है। और हम आपको बताएंगे कि क्या है अनार के सेवन का सही समय। ऐसा माना जाता है कि आमतौर पर किसी भी फल का सेवन करना सुबह के वक्त सबसे अच्छा होता है। सुबह उठने के बाद एक नाश्ते से आधा घंटा पहले या नाश्ते के साथ फल का सेवन करने से शरीर में ऊर्जा मिलती है और आप पूरे स्वस्थ और तरोताज़ा दिन भर बने रहेंगे। आपको आलस नहीं आएगी। आप दिन भर अच्छे से आठ से दस घंटे काम कर सकते हैं, आपको कोई परेशानी नहीं होगी। इसीलिए आप चाहते हैं कि सारे बीमारी से दूर रहें तो आप अनार का सेवन ज़रूर करें। ये हमारे बगीचे हैं, बगीचे में हम बहुत सारे पौधे लगाए हुए हैं। हम एक एक करके सारे पौधे के बारे में जानकारी देंगे और बताएंगे कि जी हाँ दोस्तों, दूध नहीं पीना चाहिए। अनार खाने के बाद दूध नहीं पीना चाहिए और रात में अनार का सेवन कभी भी नहीं करना चाहिए।
आशा करता हूँ आपको मेरा video अच्छा लगा होगा और आप लोग कोरोना में स्वस्थ होंगे, लॉकडाउन में अपना सेहत का ख्याल रखेंगे, अनार का सेवन ज़रूर करेंगे। धन्यवाद। और मेरे चैनल को like, subscribe, कमेंट करके ज़रूर बताएंगे कैसा लगा video.